यूपी की योगी सरकार ने Direct Benefit Transfer के जरिए अब तक लगभग एक करोड़ से ज्यादा छात्रों के पेरेंट्स के बैंक अकाउंट्स में अरबों रुपए भेजे हैं। दरअसल सरकार का प्रयास है कि बच्चे पूरे तरीके से स्कूल यूनिफॉर्म में ही स्कूल जाएं और इससे पहले भी योगी सरकार ऐसे प्रयास करती रही है, लेकिन हर बार भ्रष्टाचारी होने का तबका मिलने के बाद इस बार CMYogi ने ये पैसा बच्चों के अभिभावकों के खातों में भेजने का फैसला किया। तो क्या है सारी जानकारी, देखिए इस वीडियो में। मुख्यमंत्री YogiAdityanath ने भ्रष्टाचार मुक्त व्यवस्था देने के लिए DBT यानी Direct Benefit Transfer तकनीक का प्रयोग करके Basic School के करीब डेढ़ करोड़ छात्रों के अभिभावकों के खाते में करीब नब्बे अरब रुपए भेजे हैं, ताकि वो बच्चों के लिए यूनिफॉर्म, जूते, मोजे खरीद सके। बचे हुए साठ लाख बच्चों के खाते में भी जल्द पैसे ट्रांसफर किए जाएंगे। लेकिन अब शिक्षकों को ये तय करना होगा कि बच्चे इन पैसों से यूनिफॉर्म, जूते, मोजे और बैग बुक्स के साथ स्कूल भी आएं। मुख्यमंत्री YogiAdityanath ने कहा कि जो बच्चे इसका पालन ना करें उनके पेरेंट्स से संपर्क करके व्यवस्था को मजबूत करने का काम करें। साथ ही CMYogi ने कहा कि बेसिक स्कूलों के छात्रों को सामान्य शिष्टाचार और साफ सफाई को भी सिखाया जाए, क्योंकि संस्कारहीन शिक्षा कभी भी राष्ट्र प्रेम और राष्ट्रद्रोह में अंतर नहीं कर पाएगी। प्रदेश में छह लाख से ज्यादा शिक्षक, अनुदेशक, शिक्षा मित्र हैं। अगर ये जिम्मेदारी उठाएंगे तो ये सपना भी संभव हो सकता है। मुख्यमंत्री ने कहा कि सरकार ने ये तय किया है कि एक एक स्कूल को एक एक पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स गोद लें, जिससे बेसिक शिक्षा के छात्रों को साफ पीने के पानी समेत अन्य बुनियादी सुविधाएं मिल सके। आपको बता दें कि इसके तहत अभी तक बेसिक शिक्षा के एक लाख साठ schools में से एक लाख तैंतीस हजार schools को इस योजना में शामिल किया गया है, जिनमें खेल मैदान, बाउंड्री वॉल का निर्माण हो चुका है। अभी तक साढ़े चार सालों में हर स्कूली बच्चे को दो यूनिफॉर्म, बैग, बुक सफलतापूर्वक उपलब्ध करवाया गया। बेसिक शिक्षा में अध्ययन करने वाले बच्चों को जूते और मोजे भी दिए गए। बहुत सारे बच्चे भीषण ठंड में बिना स्वेटर के स्कूल आते थे, उन्हें स्वेटर उपलब्ध करवाए गए। लेकिन इस सारी व्यवस्था में कपड़ों की गुणवत्ता और समय पर सवाल खड़े होते हैं। ऐसे में सरकार ने ये तय किया कि अभिभावकों को सीधे पैसा दिया जाए, जिससे वो अच्छे कपड़े और जूते मोजे खुद खरीद सके और शिक्षा विभाग पर जो भ्रष्टाचार का आरोप लगता है उससे भी बचा जा सके। मुख्यमंत्री YogiAdityanath ने कहा, अब बेसिक शिक्षा परिषद के विद्यालय सबसे अलग दिखाई देते हैं। स्कूलों की साज सज्जा, सफाई बहुत अच्छी हो गई है। साथ ही बच्चे यूनिफॉर्म, जूते पहनकर स्कूल पहुंचते हैं। साल दो हज़ार सत्रह और अठारह में उत्तर प्रदेश जहां बहुत पीछे हुआ करता था, वहीं तीन साल बाद आज नंबर एक स्थान पर आ गया है। ऑपरेशन कायाकल्प या तकनीक का उपयोग करते हुए इसे और आगे बढ़ाया जा सकता है। प्रदेश की शिक्षा व्यवस्था दुरुस्त हो सके, इसके लिए शिक्षकों की भर्ती भी की गई है। इन शिक्षकों की भर्ती में पूरी तरह से ट्रांसपेरेंसी रखी गई है।